जाहे तू हसनु तू आखे हो नम भाग मत कर प्रयास रया राध ही दिन निकलेगा फिर सूरज भाग मत कर प्रयास रहा ठीडा तू भाग मत पीडाई सु खे सुखी वेशन को वेशन को वेशन को सुखी हे पीरह अजय हे वे पीरह कर परियास भाग मत कर परियास भाग मत कर परियास कार प्रयास भागमाठ भागमाठ कार प्रयास भागमाठ कि अधर्श राजा वहे जिसके तन, मन और आत्मा तीनों दृड़ हो तीनों दृड़ क्यों? यदि राजा तन से दृबल हुआ तो ना संभाल पाएगा अपनी सेना को ना सिमाओं को और यदि उसका निरबल और अस्थेर हुआ मन तो पराजित होता रहेगा वो अपनी ही चिंटाओं से अधिक पाना है और अधिक पाने के लिए बहुत खत्रा उठाना पड़ता है कुछ लोग खत्रा नहीं उठाते हैं जीवन जैसे चल रहा है बस जीते चले जाते हैं पर जो प्रगति करना चाहते हैं उपर उठना चाहते हैं जो कुछ उनके पास है उसे दाओं पर लगाने से नहीं डरते संभावना है कि हार जाएं वे कुछ ना कर पाएं वे पर ये जो कुछ कर दिखाने का प्रयास है यही उन्हें औरों से अलग बनाता है भले ही वे हार जाएं पर ये संदोश उनसे कौन चीन सकता है, कि उन्होंने कुछ अच्छा कर दिखाने का प्रयास तो किया समस्या से बचना ही आविश्यक ने समझदार वो है, जो समस्या से टकरा है, तो फिर उसे मिटा कर ही तम दे समराट होते नहीं, बनाने पड़ते हैं अखंड भारत बनाने के लिए, पहले उसके सपने दिखाने पड़ते हैं डालो, और राज करो, यही नियम है राजनीतिका लक्षे प्राप्ती के लिए दो मार्क होते हैं चंदकुंत एक सरल मार्क, तो दूसरा कठें सरल मार्क सदैव लभाता है परन्तु लक्षे तक पहुँचने से पहले ही भड़का देता है एवं दूसरा कठें मार्क वो लंबा हो सकता है किन्तु लक्षे तक अवश्य पहुँचाता है यदि तुम्हे सहाय था चाहिए तो उसे पैदा भी तुम ही को करना पड़ेगा इच्छित विदिया अपनों से मिले या शक्रों से मिले हर मूले पर उसका लक्ष केवल बिले चाहे उसे मान मिले या आप मान मिले गरू जो सिखाय उसे सीखो जब भी लोग तुम्हारे पती अचानक अपना वेवार बदल ले तो उनसे बहुत संभल कर रहना उन्हों ने तुम्हे अपना नेता मान लिया है उनके साथ चलने में क्या चुनौती चुनौती उन्हे साथ लेकर चलने में है जो तुम्हें अपना नेता ही ना माने सुनना सब की चंद्रकुत किम्तु करना अपने मन की और एक बात मित्र हो चाहे शत्रू प्यार से सभी को जीता जा सकता है लोगों के हिद को समझने उनका विश्वास जीन कटिन है किन तो करना होगा उसे में सब जब भी कोई योजना बनाओ और यदि वो सफल हो जाए तो कि उससे बाहर कैसे निकलोगे इस पक्ष को सदैव याद रखो नेत्रत्व क्या होता है शत्रू या विपरीद परिस्तितियों के प्रति मन में उनका सम्मान होना एक अच्छा राजा वो नहीं जो आगमन करना जानता है एक अच्छा राजा वो है जिसे पीछे हटना भी आता है उन्हें संगटित होने के लिए समय जुटाना भी आता है पीछे हटने में कोई लच्चा नहीं है एकले तिन ने उच्छा से लड़ता है अच्छा रे मुझे ये आप भी ने जिखा है कि यो तो बल से ने मुद्धी से जीज़ना चाता है इसलिए मैं भी पहले कारविनाद की कम्यों का पता लगाऊगा और फिर वहाँ वार करूँगा जहां वार करने से उसे सबसे अधिक चोट लगा मैं चाहता हूँ सकारात्मक सोच सबसे योजना मात्र कलतना भी लगे तब भी उस पर विश्वास करूँ और उसे सच बनादे हर बड़े कारे से पहले उसका सपना दिखा जाता है और फिर उसे मूर्त रुद दिया जाता है मात्र इच्छ शक्ति बस यही एक मूल मत्र है हर सपलता के पीछे इच्छ कर तड़ता से चाहू और फिर उसके लिए मर मिटे विजे सदा तुम्हारा वरण करें हमें ना तो अपने बीते समय को लेकर अनावश्यक रूप से कुरना चाहिए और ना ही अपने भविश्यक को लेकर अनावश्यक रूप से उच्ज़क होना चाहिए वर्तमान वर्तमान सत्य है उसे पर पूरा ध्यान केंद्रित होना चाहिए किन्तो कैसे बीते समय से शक्ती बटोर और सज़क होकर गड़ो अपना परतमान भविश्य अपने आप समर जाएगा क्रोध के उनमाद में नहीं होता है समस्या का निदान किन्तो शांत चित हर समस्या का हल ढूण सकता है एक बात सदैव स्मरन रखना चंद्रावाद कोई भी नियती जनित समस्या मानविये क्षमताओं से बड़ी नहीं है समस्या मात्र इतनी से है कि अधिकतर लोग कठिनाईयों को केवल देखते रह जाते किन्तो कुछ लोग कठिनाईयों के बीच रहकर भी अपने लक्षे को प्राप्त करने की शमता रखते हैं इतिहास में केवल उन्हे का नाम दिखा जाता है जो विशम से विशम परिस्थितियों में रहकर भी अपने लक्षे को त्रिष्टी में रख का धैनिक समस्याओं में बिना उल्चे लक्षे प्राप्ति के मार्ग में आने वाली कठिनाईयों को समूल सुलजा लेते हैं इतिहास साक्षी है चंदूक महान वही बन पाया है जिसने अपनी कठिनाईयों को आगे बढ़ने का अफसर बना लिया हो जिसने अपनी कम्यों को निर्बलता नहीं अपनी शक्ति बना लिया हो असंभव दिखने वाला निर्ने होता क्या है एक ऐसा कठिन निर्ने जो लिया जा सकता है इसलिए चाहे जितना असंभव लगे निर्ने लोग क्योंकि समस्या को और निर्ने से खींचोगे तो समस्या तुम्हें खा जाएगे निर्ने लेने में साहस करो फिर देखो, इतिहास, तुम्हारा नाम कैसे अमर बना देता है एक सरल नियम है चुद्रकुत समस्या तुम्हें समाप्त करे, उससे पहले समस्या को समाप्त कर दो चड़ से मिटा दो ताकि वो अपना सरी नाउगा झाल